Hello friends, the Hindu editorialanalysis में आप लोगों का स्वागत है। तो आज हम the Hindu editorial section से एक इंपॉर्टेंट आर्टिकल एनालिसिस करेंगे और इसका शीर्षक है the invisible face of the fallout. ये जेंडर डिस्क्रिमिनेशन के बारे में कहा जा रहा है, जो कि मतलब दुनिया भर में ज़्यादा हो गई है इस कोरोना वायरस की महामारी के हेतु। तो इसी पे एक बहुत ही अच्छा आर्टिकल है। तो जो हमारा जेंडर रोल है या जो नारी पे जो अत्याचार शोषण हो रही है दुनिया भर में, उसी पे ये आर्टिकल है और ये आर्टिकल लिखे हैं बिंदु शिवशंकरन नैयर जी ने। तो चलिए एनालिसिस करते हैं इस आर्टिकल में उन्होंने क्या लिखा है। देखिए दोस्तों, पहले पैराग्राफ में राइटर ये कहते हैं कि कोई भी त्राही या महामारी की जो इफेक्ट होती है, सामाजिक, अर्थनैतिक या जो मानसिक जो इफेक्ट, वो दुनिया के सभी लोगों को इफेक्ट करती है। लेकिन कोई भी मतलब महामारी या त्राही मर्दों से ज़्यादा औरतों को या महिलाओं को ज़्यादा इफेक्ट करती है। और ये जो आंकड़े बताती है कि हमें जो महामारी के समय या महामारी के बाद या कोई भी त्राही के बाद जो महिलाओं की जो दुर्दशा होती है उसको कैसे मिनिमाइज़ कर सके, उसके बारे में दुनिया के सभी लोगों को सोचना चाहिए। और राइटर जो ये कोई भी त्राही या क्राइसिस के समय जो महिला को ज़्यादा इफेक्ट होती है, उसी के उदाहरण स्वरूप देते हैं कि 2004 को जब जब इंडियन ओशन में जो सुनामी आई थी, तो जो तटीय जो इलाके थे, तो उन सभी देशों में, जो भारत में भी, तो उसमें देखा गया है कि दो लाख से भी ज़्यादा लोग मतलब आपका विश्व भर में मारे गए थे और या मारे गए थे या मिसिंग मिसिंग हुए, मतलब निरुद्देश हो गए थे। तो उसमें से एक मतलब एक चौथा जो आ, मतलब जो लोग थे उसमें मतलब वोमन थे। मतलब इससे आप आंकड़ा लगा सकते हैं कि कोई मतलब नारी या महिला मतलब कोई भी प्राकृतिक जो क्राइसिस होती है या सामाजिक क्राइसिस होती है, उसमें नारी को ज़्यादा, नारी ज़्यादा अफेक्टेड होती है। और ये इसलिए इसकी कारण ये दर्शाया गया है कि जो नारी की जो ट्रेडिशनल रोल है कि सभी लोगों को जो care giver care giver role है, उसकी बदौलत उसको मतलब घर में रहना पड़ता है और घर में रहने से वो मतलब भाग नहीं सकते कोई भी त्राही से या दुर्दशा से, मतलब तो जल्दी भाग नहीं सकते या उसका सामना नहीं कर सकते जितना कि पुरुष वर्ग कर सकता है। तो और इसके अतिरिक्त में जो नारियों, वो नारी की जो दूसरी जो लाइफ स्किल्स होती है, जीवन यापन की जो रहने की जो स्किल्स होती है, जैसे कि स्विमिंग या क्लाइंबिंग, बहुत सारे वुमन मतलब महिलाएं, अधिकांश महिलाएं मतलब नहीं सीखती है या उनको ये ये सब स्किल्स सीखने के लिए समाज उत्साह नहीं देती है। तो इसी के बदौलत मतलब जो भी जब भी कोई क्राइसिस क्राइसिस होती है या कोई भी दुर्घटना होती है तो नारी ज़्यादा इफेक्टेड होती है पुरुष के आ, पुरुष के बजाय। तो इसी में जो जेंडर डिस्क्रिमिनेशन हमें पता चलता है। और राइटर और एक उदाहरण देते हैं जो कि जो यूनाइटेड स्टेट्स में जो जब टोर्नाडो टोर्नाडोज या समुद्री जो तूफान आती है, उसमें जो भी फैमिली मतलब जब नारी जो जो फैमिली में प्रधान होती है या मतलब मेन अर्निंग सोर्स होती है, वो ज़्यादा इफेक्टेड होती है, क्योंकि वुमेन जो सेक्टर स्पेसिफिक एम्प्लॉयमेंट होती है, मतलब कोई भी फॉर्मल एम्प्लॉयमेंट नहीं होती उनकी, मतलब पार्ट टाइम जॉब करती है या निर्दिष्ट कोई जो जॉब है उसमें छोटे छोटे जॉब उसमें एम्प्लॉयड होते हैं ज़्यादातर महिलाएँ। और जब ये कोई भी त्राही होती है, सुमानी सुनामी होती है या अर्थक्वेक होती है, तो उस ये सेक्टर जो नॉन फॉर्मल जो इंडस्ट्री है वो ज़्यादा इफेक्टेड होती है और उसमें नारी ज़्यादा बेरोज़गार हो जाती है। और इसके अतिरिक्त जो महिलाएँ जो पोस्ट कैलामिटी केयर, उनको जो कोई भी त्राही के बाद जो अपने परिवार या अपने बच्चों की जो केयर करना पड़ता है, उससे भी उनको अपना नौकरी से हाथ धोना पड़ता है, तो वो नारी ज़्यादा अफेक्टेड होते हैं, ये कहना है राइटर का। तो जो इकोनॉमिक स्लो डाउन होती है कोई भी त्राही के बाद, अर्थक्वेक या सुनामी या हालाँकि जो लॉकडाउन के बाद होगी, उसमें भी जो पे कट सरकार करती है, तो उसमें पुरुषों से ज़्यादा महिलाएँ मतलब ज़्यादा अफेक्टेड होते हैं। तो जो पे पे में जो नॉन फॉर्मल या नॉन फॉर्मल सेक्टर ज़्यादा होती है, जो पे डिस्पेरिटी होती है या जो पुरुष और महिला में जो वेतन की जो कम कम बेसी होती है या डिस्पेरिटी होती है, भेदभाव होती है, उसमें भी मतलब नारी ज़्यादा इफेक्टेड है, ये कहना है राइटर नैयर जी का। राइटर ये भी उदाहरण देते हैं कि जब केरला में 2018-19 को जो फ्लड हुई थी, तो उससे उसमें भी जो घर बार लोगों की उजड़ गई थी, तब बहुत लोगों को मतलब रिलीफ कैंप्स में रहना पड़ा और बहुत सारे महिलाओं को, महिला की जो किचन थी वो डिस्ट्रॉय हो गई, मतलब ये फ्लड की वजह से डिस्ट्रॉय हो गया था जो किचन, तो महिलाओं को बाहर में मतलब कुकिंग करना पड़ा, बाहर में उनको खाना पकाना पड़ा। तो ये जो महिलाओं की जो दुर्दशा, वो बहुत लोगों ने मतलब बहुत लोगों की या जो रिलीफ प्रोवाइड करते हैं उनकी नज़र में नहीं आई है, या ऐसे ही बहुत सारी जो दिक्कतें महिलाओं को होती है वो सरकार की या जो एड प्रोवाइड करती हैं उनकी नज़र में ये नहीं आती है। और इसके बावजूद जो बाहर पकाने के बावजूद और भी जो डोमेस्टिक जो घर की जो काम थी वो महिलाओं को करना पड़ा इस फ्लड के समय भी। तो ये वुमन पे जो महिलाओं की जो दुर्दशा ये बहुत कम नज़र में आती है हमें कोई भी प्राकृतिक जो दुर्दशा होती है तब तो हमें इस ओर और ज़्यादा ध्यान देना होगा कि महिलाओं को की जो आर्थिक या जो सामाजिक दुर्दशा होती है या मानसिक जो दुर्दशा होती है कोई भी प्राकृतिक या जो कोई भी क्राइसिस के समय, उसकी हमें ज़्यादा सोचना चाहिए, ये कहना है राइटर का। और राइटर जो ये कोरोना वायरस की जो पेंडेमिक महामारी के समय महिलाओं की दुर्दशा के बारे में बोलते हैं कि जो वर्ल्ड हेल्थ ऑर्गेनाइज की स्टेटिस्टिक्स में ये कहा गया है जो विश्व भर में जो सेवेंटी परसेंट जो कोरोना वायरस की जो हेल्थ हेल्थ वर्कर हैं वो मतलब महिलाएँ हैं, वोमन है। और जो सेवेंटी नाइन परसेंट जो जो नर्सेस है वो भी महिलाएँ हैं। तो ये जो हेल्थ वर्कर है जो पेंडेमिक के समय जो लोगों की सहायता कर रहे हैं या जो स्वास्थ्य संबंधित जो कार्य कर रहे हैं उसमें वो लोग मतलब उनकी जो सेफ्टी है वो हाई रिस्क पे है, क्योंकि मतलब कई घटना हुआ है जहाँ पे उनको शारीरिक रूप से या मतलब मानसिक रूप से उनको अटैक किया गया है। और भारत में आए, भारत की उदाहरण लिया जाए तो भारत के पास मिलियन से भी अधिक मतलब जो एक्रीडेटेड सोशल हेल्थ वर्कर्स हैं, जो आशा वर्कर्स हैं, वो मतलब उन अधिकांश लोगों ने जो आशा कर्मी है उन्होंने ये कहा है कि जो कोविड नाइन्टीन या कोरोना वायरस की जो ड्यूटी में उनको मतलब अटैक किया गया है। कई मतलब उदाहरण दिया गया है कि उनको अटैक किया गया है। तो राइटर ये कहते हैं कि जो लोग उन्होंने, जो लोगों ने आशा कर्मी पे जो अटैक किया है उनके खिलाफ मतलब कड़े कड़ी एक्शन लेना चाहिए मतलब आ, आ, सरकार को, तो तभी मतलब वुमन सेफ हो सकते हैं। आने वाले या कोई भी ऐसे दुर्घटना होती है तो हमारे जो नर्सेस हैं या जो वुमन हेल्थ वर्कर्स हैं उनकी सेफ्टी के बारे में भी हमारी सरकार को सोचना चाहिए। और इसके अतिरिक्त जो लॉकडाउन के पीरियड में जो जो वर्क फ्रॉम होम की जो कॉन्सेप्ट आई है उसमें भी नारी बहुत प्रभावित है, क्योंकि अभी तो देखिए दो चीज़ होता है, महिला को घर का काम भी करना पड़ता है और बाहर का काम भी करना पड़ता है। उनकी जो जॉब है उन वो भी करना पड़ रहा है वर्क फ्रॉम होम की बदौलत मद्देनज़र। और जो घर का काम है ट्रेडिशनल जो रोल पे है, घर की सफाई या बच्चों की देख रेख या जो खाना पकाना या सास सभी का फैमिली मेम्बर्स की मतलब हेल्प करना में मदद करना, तो ये तो उनकी एक मतलब इक्वल डिवीज़न ऑफ तो घर के जो काम है वो तो इक्वल डिवाइड नहीं होती है मर्दों और पुरुषों में, नारी को ही ये रिस्पॉन्सिबिलिटी लेना पड़ता है। तो ये हमारे देश में अभी भी ये कॉन्सेप्ट नहीं हुई है कि दोनों नारी या पुरुष दोनों को घर का काम मिल बांट के करना चाहिए। ये देखा अधिकांश फैमिली में देखा गया है कि नारी ही मतलब सभी काम करते हैं, या घर का हो या बाहर का। तो इसके अतिरिक्त जो अभी जॉब लॉस की जो संकट हो रही है कोरोना वायरस लॉकडाउन की पीरियड में, तो इससे जो नारी की जो डबल प्रेशर आती है, एक तो घर का प्रेशर है, दूसरा जो मेंटल प्रेशर है उन पे ये जॉब लॉस होने से तो ये उनकी शारीरिक स्वास्थ्य में भी इफ़ेक्ट कर रहा है या शारीरिक या मानसिक स्वास्थ्य में भी इफ़ेक्ट हो रहा है, कर रहा है। तो सरकार को इस बारे में भी ध्यान देना चाहिए। और जो समाज के जो निचले तबके की जो लो इनकम ग्रुप है उनको तो ये जॉब लॉस की वजह से और भी ज़्यादा उन पे एनजाइटी या जो परेशानी ज़्यादा हो रही है। और इसका नतीजा जो महिला है घर की उनको भुगतना पड़ रहा है, क्योंकि पुरुष अपना जो टेंशन है वो अपना घर की महिलाओं पे ही मतलब प्रकट कर रहा है और उसके वजह से जो डोमेस्टिक टेंशन या डोमेस्टिक वायलेंस महिलाओं के अगेंस्ट में और भी बढ़ गया है इस लॉकडाउन के पीरियड में। और एक जो एक ज़्यादातर जो डेली दिन मजदूरी करने वाले जो लोग हैं वो मतलब अल्कोहल या शराब पीते हैं, तो शराब सेल्स तो अभी डाउन हो गई है और इसकी इफ़ेक्ट भी जो उसके इफ़ेक्ट से जो घर में जो टेंशन डोमेस्टिक वायलेंस और भी बढ़ गई है और इसका खामियाजा भी महिलाओं को भुगतना पड़ रहा है। और महिलाओं पे जो अत्याचार है, जो शेडो पेंडेमिक कहा जाता है, मतलब महिलाओं पे घर में जो अत्याचार है वो और भी बढ़ गई है इस लॉकडाउन के पीरियड में। इसके अतिरिक्त नारियों में जो हार्मोन इंड्यूस जो हार्मोन की जो इम्बैलेंस की वजह से जो डिप्रेशन होती है, जैसे कि आपकी जो महिला की बहुत सारे जैसे कि प्रॉब्लम होती है, जैसे कि आपका जो प्री मेंस्ट्रुअल सिंड्रोम, जो माहवारी के पहले जो पीएमएस होती है, जो रिप्रोडक्टिव वुमन है उनके इसकी वजह से भी उन पर डिप्रेशन का सिम्टम्स आती है। और उसके बाद प्रेगनेंसी रिलेटेड जो प्रेगनेंसी प्रेग्नेंट महिला है उनमें भी प्रेगनेंसी रिलेटेड डिप्रेशन की सिम्टम्स दिखाया जाता है। और प्रेगनेंसी के बाद भी आपका पोस्टपार्टम डिप्रेशन का सिम्टम्स दिखाया जाता है महिलाओं में, मतलब बच्चा मतलब बच्चा होने के बाद भी उन पर डिप्रेशन का सिम्टम दिखाया जाता है। और प्री मेनोपॉज माहवारी से पहले और माहवारी के समय जो सिम्टम्स होती है वो तो सभी महिलाओं को तो भुगतना पड़ता ही है, वो तो कॉमन एक सिम्टम्स है जो महिलाओं को हर महीने या हर महीने में फेस करना पड़ता है। तो तो इससे भी जो उनकी जो दैनंदिन जो लाइफ है उसमें काफ़ी और रिलेशनशिप है उसमें काफ़ी इफेक्ट होती है। तो लॉकडाउन के पीरियड में जो मानसिक जो प्रेशर है और जो उनकी जो ये हार्मोन रिलेटेड जो प्रॉब्लम है उससे और भी तीव्र हो गई है उनकी जो मानसिक या शारीरिक जो स्थिति वो भी ख़राब हो गई हो गई है। क्योंकि एक तो लॉकडाउन की वजह से जॉब लॉस की वजह से जो आर्थिक जो प्रेशर है या जो मानसिक जो प्रेशर है उसके साथ जो उनकी जो मंथली के जो साइकिल्स होती है, हार्मोन रिलेटेड जो इशू होती है, उससे मतलब उनका जो प्रॉब्लम है वो और भी बढ़ गया है। लेकिन हमारा समाज में ये कहा जाता है कि हमारे कल्चर ऑफ साइलेंस, मतलब नारियों को अपना परेशानी चुप्पी बजाय रखने में उनको उनकी भलाई मानी जाती है, लेकिन इसको उसको बदलना होगा। और बहुत कम पुरुषों को मालूम होती है कि महिला को ये प्रॉब्लम हो सकती है या महिला जो ये प्रॉब्लम से गुजरती है। तो इसके बारे में मतलब पुरुषों को और मतलब सजाग होना पड़ेगा, पुरुषों को और भी अवेयर होना पड़ेगा इन नारी रिलेटेड ये जो प्रॉब्लम होती है। और इस मद्देनज़र और भी हमें सोचना होगा कि महिला को महिलाओं को कैसे केयर किया जा सके, उनकी मानसिक और शारीरिक और आर्थिक सुरक्षा के बारे में कैसे सोचा जा सके इस लॉकडाउन के पीरियड में या जो आर्थिक दुर्दशा के पीरियड में आ, सरकार को या हमारे समाज को।
और 2015-16 के जो नेशनल फैमिली हेल्थ सर्वे एक सर्वे किया था, उसमें देखा गया कि, कि देश की 30 परसेंट जो महिलाएँ हैं पंद्रह से आपका उनचास वर्ष के आयु के बीच वो मतलब डोमेस्टिक वायलेंस की शिकार होती हैं। मतलब थर्टी परसेंट महिलाएँ डोमेस्टिक वायलेंस की शिकार होती है। और बीच में एक आंकड़ा आया है नेशनल कमीशन फॉर वुमन की, जो लॉकडाउन के पीरियड में पाँच सौ सतासी फाइव एट्टी सेवन कंप्लेन आई है relating to crimes against women, महिलाओं के खिलाफ क्राइम की रिपोर्ट आई है पाँच सौ सतासी। तो ये सिर्फ आई है ये पीरियड में March twenty three to April sixteen में, मतलब लॉकडाउन के पीरियड में, और इसमें दो सौ टू थर्टी नाइन केसेस है सिर्फ डोमेस्टिक वायलेंस के ही केस है। मतलब ये सोच सकते हैं ये लॉकडाउन के पीरियड में कितना डोमेस्टिक वायलेंस बढ़ गया है महिलाओं के खिलाफ। और ये जो सामाजिक या मानसिक या शारीरिक जो दुर्दशा के दौर पे गुजर रही हैं महिलाएँ, इसके लिए राइटर नैयर जी कुछ सुझाव देते हैं, जैसे कि जो आशा कर्मी हैं, accredited social social health workers जो हैं, उनको क्या करना है, उनको नारियों की जो समस्याओं के लिए मतलब ये माहवारी के समय उनको नियुक्त करना चाहिए और मतलब स्पेशल सेल बनाना चाहिए सरकार को, जो कि कोई भी अगर घरेलू हिंसा होती है तो उसको निपट सके, मतलब क्विकली, मतलब तुरंत उस कोई भी घरेलू हिंसा होती है तो उसके लिए एक सेल होनी चाहिए और जो तुरंत महिलाओं की सहायता के लिए जाए या उनकी इशू सॉल्व करे। और जो नारियों की जो हेल्थ रिलेटेड इशू है, नारियों नारियों की या जो पुरुषों की भी अगर जो भी हेल्थ रिलेटेड इशू होती है उसके लिए सेपरेट काउंसलिंग सेंटर खोलना चाहिए, काउंसलिंग सेशन कराना चाहिए। और जो ऑनलाइन काउंसलिंग भी जो अल्कोहलिज्म है, जो शराब पीने का जो प्रवणता है उसको भी रोकने के लिए अल्कोहलिज्म के लिए भी काउंसलिंग को इम्प्लीमेंट कर, इम्प्लीमेंट करना चाहिए सरकार को। और इसके लिए हमें सरकार को जो नॉन एन जी ओज़ है उनकी भी सहायता लेना होगा। जो साइकोलॉजी स्टूडेंट है उनको भी मानसिक रूप से सहायता देने के लिए नारियों को उनके स्टूडेंट साइकोलॉजी स्टूडेंट से साइकोलॉजिस्ट की हेल्प लेना होगा। जो टीचर्स है या जो वॉलंटियर्स है, स्वयं सेविक है, उनकी हेल्प लेना होगा। और जो टेक्नोलॉजी प्लेटफॉर्म्स है उसको भी, जो ऐप्स वगैरह उसको भी डेवलप करना है, जिससे कि नारियों को सुविधा मिले या सहायता मिले जब भी उनकी कोई डिस्ट्रेस होती है या कोई इमरजेंसी होती है तो उनको तुरंत सहायता मिले। तो इसके लिए हमें एक कल्चर डेवलप करना होगा जो जिसमें नारियों की मतलब वुमेन सेफ्टी की एक कल्चर हमें समाज में गढ़ लेना होगा। और इसको हमारा जो प्लानिंग है, प्लानिंग पॉलिसी में ही इम्प्लीमेंट करना होगा। ये नारी की, नारी से संबंधित समस्या या नारी सुरक्षा या नारी की उन्नति या नारी नारी की जो समस्या, उसी बारे में कोई भी क्राइसिस के पीरियड में इसको हमारे प्लानिंग कमीशन को या प्लानिंग पॉलिसी में ही इम्प्लीमेंट करना होगा, तभी नारियों की जो समस्या है उसकी निदान हो सकता है। ये कहना है नैयर जी का।
और राइटर ये भी कहते हैं जो नारियों की जो कॉल सेंटर या जो हेल्पलाइन है उसमें सिर्फ म-, महिलाओं को ना रखे, क्योंकि इससे ये आएगा कि जो केयर गिवर रोल है वो सिर्फ महिला ही कर सकते हैं, बल्कि इसमें पुरुषों को भी नियुक्त करना चाहिए, जिससे कि ये जेंडर इंक्लूसिव हो या पुरुषों को भी ये सब नारी, नारियों की संबंधित, आ, समस्या की को बा-, के बारे में जानकारी हो और पुरुष भी इन्वॉल्व हो महिलाओं की, आ, समस्या की निदान के लिए। तो तभी हमारा समाज एक नारी, आ, नारी के, आ, स-, नारी के हित में एक समाज, आ, गढ़ लेगा। और नारी की जो समस्या होती है, कोई भी आर्थिक, सामाजिक और मानसिक दुर्दशा होती है, कोई भी महामारी या क्राइसिस के समय, नेचुरल या, आ, ह्यूमन क्राइसिस के समय, वो, वो कम हो और नारियों को एक, आ, एक स-, सशक्त और एक, आ, सबलीकरण एक समाज मिले जिसमें उनकी आर्थिक, सामाजिक और मानसिक हित के बारे में सोचा जाए। तो ये था article the invisible face of the fallout की एनालिसिस। आशा करता हूँ आप लोगों को अच्छा लगा है। अच्छा लगा है तो लाइक कमेंट कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। Thank you.